दोस्तों, अक्सर कई लोगों को tds और tds refund kaise milta hai इसके बारे में पता नहीं होता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि tds refund kaise milta hai। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि आपकी सैलरी में से tds कटता है या नहीं, इतना कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि tds refund kaise milta hai या फिर आपको tds refund claim कैसे करना पड़ेगा। ये जानने से पहले हमें tds को समझना होगा। तो tds होता है टैक्स डिडक्शन एट सोर्स, यानी कि आपको जो भी सैलरी मिलती है वो कंपनी पहले से tds काट के देती है, या फिर आप कोई बड़ी अमाउंट का ट्रांजैक्शन करते हो तो उसमें भी कंपनी आपका tds पहले से काट लेती है और सरकार के पास टैक्स जमा करा देती है। यानी कि इसको हम समझे तो आपका टैक्स आपकी कंपनी ने काट लिया है जो कि सरकार द्वारा जमा हो चुका है। लेकिन अब पूरा tds आपका सैलरी में से पूरे फाइनेंशियल ईयर में कटता रहा है और फाइनेंशियल ईयर के ख़त्म होने के बाद आपको पता चलता है कि जितना पैसा आपने पूरे साल में कमाया है उतना का आपको tds भरने का नहीं होता है। यानी कि आप जब भी अपना हर फाइनेंशियल ईयर के साल में अपना itr file करते हो तो उसमें एक डिडक्शन का भी सेक्शन होता है जिसको आप सेक्शन 80C भी बोल सकते हो। तब आपको पता चलता है कि आपका tds जो है वो ज़्यादा काट लिया गया है, क्योंकि जब आप itr file करते हो यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हो तो उसमें आपको गवर्नमेंट को अपने पूरी कमाई की जानकारी देनी होती है। उसी से आपका ग्रॉस इनकम में से आपका टैक्स निकल के आता है, जिसमें पता चलता है कि आपके ऊपर इस फाइनेंशियल ईयर में सरकार को इतना रुपए टैक्स देने का बनता है। उसके बाद आप चेक करते हो अपने फॉर्म 26 AS में कि आपका tds तो उससे भी ज़्यादा कटा हुआ है, यानी कि सरकार के पास आपको पैसे लेने के बनते हैं और सरकार को आपको कम पैसे देने हैं, यानी कि आपका tds बहुत ज़्यादा आप सरकार को दे चुके हैं। तो इसको हमें refund लेना होता है। तो इसको refund लेने के लिए हमें itr file करना चाहिए। अगर कोई भी व्यक्ति अपना itr file नहीं करता है तो वो tds का refund जो है उसे नहीं मिलता है, क्योंकि itr file करके आप अपना हक अदा करते हो, गवर्नमेंट को आप अच्छी तरह से बताते हो कि आपने पूरा साल में जो भी पैसा कमाया है उस पर आपका इतना ही टैक्स बढ़ता है, तो आप उतना ही टैक्स गवर्नमेंट के पास रखते हैं और बाकी का जो भी टैक्स होता है या फिर गवर्नमेंट ने अगर कुछ ज़्यादा पैसा आपका काट लिया है tds के रूप में तो बाकी का पैसा गवर्नमेंट आपको वापस लौटा देती है आपके बैंक अकाउंट में। तो ज़्यादातर लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि tds refund kaise milta hai। तो tds refund मिलता है आपको itr file करने से। आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और वहां जाके अपना itr file करना है। अगर आपको ये सब नहीं आता है तो इनकम टैक्स पे करने के लिए आप किसी सीए के मदद भी ले सकते हो। बहुत सारे सीए हैं जो कि आपका इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करके देते हैं और ये इतना मुश्किल काम भी नहीं है। अगर आपके पास फॉर्म 16 और फॉर्म 26 एएस को अगर आप समझते हैं और अगर आप सैलरी यानी कि नौकरी पैसा आपका वर्क है तो आप अपना tds और अपना tds चेक कर सकते हैं और अपना itr खुद ही फाइल कर सकते हैं। ये एकदम सिंपल मेथड है। और फॉर्म 16 क्या होता है और फॉर्म 26 एएस क्या होता है इसके बारे में अगर आपको पता नहीं है तो उसकी लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ, जहाँ पे वो दोनों वीडियो मैंने बना रखे हैं कि फॉर्म 16 क्या है, फॉर्म 26 एएस क्या है। हमने इनकम टैक्स की पूरी सीरीज़ भी बना रखी है जिसका भी लिंक आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा, तो आप वो वीडियो भी जरूर देखिए ताकि आपको इनकम टैक्स से रिलेटेड कोई भी तकलीफ ना हो। तो दोस्तों आज के क्वेश्चन का जवाब यहीं तक था कि tds का refund कैसे मिलता है। तो इसके लिए आपको अपना itr हर फाइनेंशियल ईयर के बाद फाइल कर देना है। जैसे ही आप अपना itr file करोगे और गवर्नमेंट को पता चलेगा कि अगर आपका tds हो वो ज़्यादा कट चुका है तो फिर आपको आपका tds वापस मिल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि हर बार आपको tds वापस मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने कम tds काटा है और आपको टैक्स देना ज़्यादा बनता है तो फिर आपको गवर्नमेंट को इनकम टैक्स देना पड़ेगा, यानी कि itr में आपको इनकम टैक्स पे करना पड़ेगा और उसकी चालान वहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। क्योंकि अगर tds आपका ज़्यादा कट चुका है तो ही गवर्नमेंट आपको आपका tds refund करती है। अगर tds कम कटा है तो आपको refund नहीं मिलता, उल्टा आपको गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ता है। तो इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए मैं तो यही कहूँगा कि आप किसी सीए से संपर्क करें। बाकी जहाँ तक tds refund की बात है तो वो तो आपको itr file करने के बाद ही मिलता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि टीडी tds क्या होता है और tds refund कैसे मिलता है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।